दोस्तों GBwhatsapp में एक प्रॉब्लम यहाँ पे आ चुकी है। तो जैसे आप GBwhatsapp पे आ, कोई भी मैसेज को यहाँ पे आप पाँच से ज़्यादा फॉरवर्ड कर सकते हो, ठीक है, नॉन रूट फ़ोन में भी ये काम करता है। यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा कि सबसे पहले तो ये इस प्रकार से प्रॉब्लम देता है। ओके, जैसे हम पाँच पे क्लिक करेंगे, पाँच से ज़्यादा पे क्लिक करेंगे तो you can only chat with five chat इस प्रकार से दिखाता है। तो इसको हम क्या करते हैं, हम जाते हैं जीबी सेटिंग में। ओके, यहाँ पे थ्री डॉट है, उसके बाद हम जीबी सेटिंग में जाते हैं और यहाँ पे यूनिवर्सल सेटिंग में आपको यहाँ पे जो है increase forward limit जो है हम 300 तक बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से अगर आप सेटिंग को ऑन करोगे तो GBwhatsapp आपका रिस्टार्ट होता है। और इस मैसेज को पहले तो यहाँ पे हम 300 बंदों को यहाँ पे इस चैट को हम भेज सकते थे, लेकिन दोस्तों ये सेटिंग ऑन करने के बावजूद भी इस प्रकार से एरर आ रहा है। ओके, आप यहाँ पे देख सकते हो, यानी कि GBwhatsapp में दी हुई जो सेटिंग है, जो नॉर्मल whatsapp में आप पाँच से ज़्यादा बंदों को नहीं भेज सकते हो। ओके, आपको डबल या फिर ट्रिपल ट्राई करना पड़ेगा, लेकिन यहाँ पे GBwhatsapp में ये 300 टाइम हम क्या कर सकते हैं, इसको बढ़ा सकते हैं। 300 के बाद ये पॉपअप आता है, लेकिन दोस्तों यहाँ पे GBwhatsapp में भी ये 300 का भी यहाँ पे नहीं शो कर रहा है, 300 के बाद ही नहीं, ये पाँच के बाद ही आ रहा है। तो दोस्तों इसको हम कैसे सॉल्व कर सकते हैं, इसकी जानकारी दोस्तों आपको मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गणेश, आप देख रहे हैं techMind. चलिए आज कुछ नया सीखते हैं। तो दोस्तों पाँच से ज़्यादा बंदों को आपको यहाँ पे मैसेज फॉरवर्ड करना है और ये GBwhatsapp भी वर्क नहीं कर रहा है, तो ये आपको करना ये होगा कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आपको एक लिंक मिलेगी vmos के नाम से। ओके, तो यहाँ पे ये जो vmos है इसको आपको इंस्टॉल करना है, परमिशन देना है। इसके बाद इसको लॉन्च कीजिए। तो ये जो vmos होता है दोस्तों ये रूटेड होता है। ओके, तो अगर GBwhatsapp में पाँच से ज़्यादा बंदों को हम शेयर नहीं कर पा रहे हैं, वो हम इस vmos इस रूटेड फ़ोन के अंदर ये ट्रिक करने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे दिखाना चाहूँगा कि vmos में भी आपको यहाँ पे कुछ एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी। सभी एप्लीकेशन की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ। आप यहाँ पे प्ले स्टोर से whatsapp को इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद उसका रजिस्ट्रेशन ये सब आपको मालूम है कि इस प्रकार से ये काम करता है। तो ये मेरा यहाँ पे नॉर्मल whatsapp है, कुछ इस प्रकार से आपका चल जाएगा। यहाँ पे मैं ये जो हाई मैसेज है इसको फॉरवर्ड करने जाऊँगा तो यहाँ पे पाँच का पॉपअप आता है, तो उसको हम कैसे इग्नोर करें, किसको इसको हम कैसे आने से रोकें। तो यहाँ पे देखिए मैंने तीन चार और ये छठा बंदों को मैं जैसे ही यहाँ पे फॉरवर्ड करना चाहूँगा तो ये इस प्रकार से एरर आ रहा है जो GBwhatsapp में भी आ रहा था। ओके, तो इसको हमें रिमूव करना है। इसके लिए दोस्तों आपको इसी vmos में आपको एक एप्लीकेशन इंस्टॉल करना पड़ेगा esFile explorer के नाम से। आप whatsapp का डाटा जो है इस प्रकार से आप उसको आपका मिनिमाइज होगा तो उसको निकाल दीजिए। आपको esFile explorer जो है इसकी ज़रूरत पड़ने वाली है। कुछ इस प्रकार से इसका यूज़र इंटरफेस दिखेगा आपको, यहाँ पे थ्री लाइन दिखेगी, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद डिवाइस पे क्लिक कर लेना है। ओके, डिवाइस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको डाटा पे क्लिक करना है, दूसरी बार भी डाटा पे ही क्लिक करना है। और हमारे whatsapp की जो फाइल्स होती है जहाँ पे पाँच का पॉपअप की जो कोडिंग होता है वो यहाँ पे आपको सबसे नीचे कॉम डॉट whatsapp इस प्रकार से एक फोल्डर मिलेगा।
इसको आपको खोल लेना है। सबसे नीचे शेयर्ड प्रेफरेंस के नाम से होगा और यहाँ पे com WhatsApp preference dot X M L इस प्रकार से एक फाइल मिलेगी। तो इसको हमें एडिट करना है, आपको नीचे स्क्रॉल करना है इस फाइल में। यहाँ पे आपको एक एडिट का बटन मिलेगा, ओके, यहाँ पे पेंसिल का बटन मिलेगा और यहाँ पे आपको एक लिमिट जो है पाँच यहाँ पे मिलता है। तो यहाँ से आपको इस लिमिट को बढ़ा देना है, ओके, इस प्रकार से लिमिट बढ़ा देना है और साथ ही साथ दोस्तों इसको सेव कर लेना है। और एक फाइल होती है कि जिसमें ये जो लिमिट है दोस्तों यहाँ पे क्या हो रहा है वो भी वहाँ पे पाँच दिखाता है, तो उसको भी आपको बढ़ा लेना है। तो ये नीचे आपको एक फाइल दिखेगी, ठीक है, मैं आपको दिखाना चाहूँगा वो फाइल कौन सी वाली है। ओके, तो यहाँ पे फाइल जो होगी हमारी सर्वर के नाम से एक फाइल होगी, ठीक है, आपको ध्यान से देखना है, सर्वर यहाँ पे देखिए ये इस प्रकार से होगी। ओके, उस पर भी एक जो लिमिट होता है पाँच का, वहाँ पे जो हमने पहली वाली फाइल में जो लिमिट दिया हुआ है वही लिमिट को आपको यहाँ पे भी डाल देना है। ओके, तो यहाँ पे हमने एट सेवन फाइव इस प्रकार से मैंने लिमिट जो है इसका इंक्रीज़ किया है। तो एट सेवन फाइव के बाद उसके बाद के चार्ट पे ये जो पॉपअप है दोस्तों दिखाएगा। ओके, अब इस प्रकार से फाइल हमारी सेव हो जाएगी और सेव होने के बाद इसको हमें जो है बैकग्राउंड में चल रहा है जो ई esFile explorer जो है उसको हमें बंद कर देना है। अब आप व्हाट्सअप खोलिए और व्हाट्सअप पे जो भी मैसेज आप फॉरवर्ड करना चाहते हो कि जिसके लिए जी बी व्हाट्सअप में पाँच का पॉपअप आ रहा था वो पॉपअप दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलेगा। और आप ज़्यादा से ज़्यादा जो है दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा जो लिमिट है इसका आप बढ़ा सकते हो, कितना भी लिमिट आप इस प्रकार से रख सकते हो। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो ये हो गया चार पाँच छः, ओके, पॉपअप नहीं आया है, देखिए सेवन एट, ये इस प्रकार से आप कितने भी बंदों को दोस्तों यहाँ पे मैसेज जो है वो फॉरवर्ड कर सकते हो, कोई भी प्रॉब्लम आपको यहाँ पे नहीं आने वाली है। तो दोस्तों इस प्रकार के व्हाट्सअप के ट्रिक देखने के लिए, टेक्निकल के ट्रिक्स देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। दोस्तों मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।